हाँ तो दोस्तों, हम लोग बात करने वाले हैं आज TCP के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले? ध्यान से हमारी बात समझिए, Transmission Control Protocol के बारे में बात करने हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं? कंट्रोल डेटा पैकेट। ध्यान से हमारी बात सुनिए, कंट्रोल डेटा पैकेट्स हम लोग कहते हैं। Transmission Control Protocol को हम लोग कंट्रोल डेटा पैकेट्स कहते हैं। अगर इसकी बात करें तो हम पूरी वीडियो इसी बनाए हुए हैं, आप लोग ध्यान से इस वीडियो को आखिरी तक देखते रहिए। मैं ratnakar upadhyay, आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग बात करते हैं क्या, हम लोग बात करते हैं TCP के बारे में। TCP क्या होता है? Transmission Control Protocol. ये क्या करता है? डेटा को कंट्रोल करता है, डेटा के पैकेट्स को कंट्रोल करता है, डेटा के छोटे-छोटे भागों को बांटने के लिए TCP का प्रयोग किया जाता है। विदाउट TCP इंटरनेट सर्फ करना नामुमकिन है। यानी मतलब ये हुआ कि अगर हम लोग TCP की बात कर लें तो TCP के बिना इंटरनेट नहीं चला सकते, क्योंकि हमारा जो TCP होता है वो क्या करता है, डेटा के छोटे-छोटे पैकेट्स को क्रिएट करता है, और वो आईपी क्या करता है कि आईपी जो है तुरंत उनका एड्रेस क्लियर करके उन्हें अपने जगह पे सेंड कर देता है। इन सेम थिंग आपके जीवन में भी ऐसे ही होता है। हम क्या करते हैं, जाते हैं 20 का गुच्छा लेकर के छोड़ देते हैं, उनका हम लोग डेटा क्लियर करते हैं कि एड्रेस ये है, एड्रेस वो, एड्रेस वो, ये ऐसे वैसे है, तो उस तरीके से वो अपने एड्रेस पे एग्जैक्टली पहुंच जाते हैं। तो यही काम हमारा इंटरनेट करता है दोस्तों। बात समझ में आ रही है कुछ? TCP इंटरनेट को अच्छे से चलाने के लिए यूज होता है। हम अगर बात करें किसकी, TCP की, तो कोई भी डेटा, सपोज दैट मान लीजिए कोई भी डेटा आपका मिस हो गया इंटरनेट पे, कोई भी डेटा अगर मिस हो गया तो क्या आपको लगता है कि कौन उसे वापस देगा, कौन उसे ढूंढेगा, कौन लेके आएगा? हाँ दोस्तों, आपकी बात बिल्कुल सही है, उसे TCP लाता है, यानी Transmission Control Protocol उसे लेके आता है, दोबारा आपको देता है। कोई भी डेटा मिस होता है अकॉर्डिंग टू हिस्ट्री वो तुरंत आपको ले आके प्रोवाइड कराता है। तो TCP हमारा वेल मेंटेन्ड है, बहुत ही अच्छा बनाया गया है। उसी तरीके से हमारा आईपी है, प्रोटोकॉल से सारी की वीडियो हमारी ऑलरेडी पड़ी हुई है, आप लोग उसे देख सकते हो। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग कमेंट जरूर करो हमें, ठीक है। TCP की बात कर लें, अगर कोई लाइव कनेक्शन होता है, फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए कि डाउनलोडिंग चल रही है, आपके कंप्यूटर में डाउनलोडिंग चल रही है। अब डाउनलोडिंग चल रही है तो आपको इतना तो पता होगा कि जब हमारा डाउनलोडिंग चलता है तो इंटरनेट यूज होता है, और जब इंटरनेट यूज होता है, डाउनलोडिंग चलता है, तो कौन काम करता है? TCP काम करता है। अगर TCP नहीं काम करेगा तो आप डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, आईपी एड्रेस उसका नहीं क्रिएट होगा, पैकेट्स में डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा, तो आप उसको नहीं कर सकते। उसी तरीके से हमारा अपलोड होता है। क्या होता है, यानी हम अगर लाइव स्ट्रीम किसकी बात कर लें, किसकी बात कर लें, लाइव स्ट्रीम की बात कर लें, तो अपलोड और इधर क्या हो जाएगा, डाउनलोड, इन दोनों में लाइव स्ट्रीम काम करता है। यानी अपलोड हो रहा है तो भी TCP, डाउनलोड हो रहा है तो भी। अगर ये बंद, अगर ये बंद हो गया तो ये सब भी हमारा बंद हो ही जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। हमारे पूरे कंप्यूटर को सर्व करने के लिए इसका यूज किया जाता है। हमारे डेटा को छोटे छोटे पैकेट्स में क्या करता है, ये जो है डेटा को स्मॉल स्मॉल पैकेट्स में डिस्ट्रीब्यूट करता है। ठीक है, क्या करता है, स्मॉल स्मॉल पैकेट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर, ताकि हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। जैसे कि मान लीजिए हम लोग कुछ भी सेंड करते हैं किसी को, क्या आप ध्यान सुनिए हमारी बात, हम लोग किसी को कुछ भी सेंड करते हैं तो वो क्या करता है, TCP डिस्ट्रीब्यूट करके छोटे छोटे पैकेट्स में कर देता है। फिर आईपी क्या करता है, आईपी उसे उसका एड्रेस प्रोवाइड करता है, तो फिर वो वहां तक पहुंच पाता है। तो दोस्तों ये हमारा है TCP, TCP, ठीक है, जो कि TCP/IP हमारा 1974 में आया, बहुत अच्छे से आपको पता है। अगर इन सब की पूरी डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में चले जाइए, काफी सारी वीडियोस मिलेंगी आपको। अगर आपको वीडियोस नहीं मिलती या आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप लोग एक बार कमेंट जरूर करें, मैं कमेंट को देख करके आप लोगों का रिप्लाई जरूर दूंगा। दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।